मार्केट में शॉपिंग करते समय और रवाना होते समय अगर दुकानदार ये करे तो आप ये करें। क्या करता है वो और क्या आपको करना चाहिए जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है और आपको नकारात्मक एनर्जी का शिकार होना पड़ सकता है बेवजह। आप ये काम अवश्य करिएगा। और हम रिसर्च करके, शोध करके कोई जानकारी देते हैं। हम देख देखते हैं लोगों को कि अक्सर वो ऐसा करते हैं, तो ये टोटका भी हो सकता है और आपको बर्बाद भी कर सकता है। आप हमारे वीडियो बहुत ध्यान से देखा करिए, इसमें आपको बहुत बहुमूल्य जानकारी देने का हम प्रयास करते हैं। Hi everyone, my name is doctor Uma Shree. मेरे चैनल में आपका स्वागत है, जो कि आपका अपना ही चैनल है। आपके प्यार और सपोर्ट की बदौलत ये चैनल ग्रो कर रहा है। ऐसे ही अपना सपोर्ट डॉक्टर उमा श्री चैनल पर बनाए रखिए। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आती है या, या हमारी सभी वीडियो आपको पसंद आती हैं तो लाइक ज़रूर किया कीजिए। आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। आप कमेंट सेक्शन में ओम नमः शिवाय और जय माता दी अवश्य ही प्रेषित करें। और वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करने में कंजूसी मत करिएगा और सब्सक्राइब भी करिए अगर आपकी रुचि ज्योतिष, तंत्र, मंत्र, वास्तु में है और इस तरह की बातों में है जो हम आपको चर्चा करके बताते हैं, तो इस चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना चाहिए जिसका नाम है डॉक्टर उमा श्री। आप कम्युनिटी पोस्ट में हमारे पॉपुलर अपलोड चेक करिए जो 6800 से अधिक की संख्या में पहुंच चुके हैं। ये आपका प्यार का नतीजा है मित्रों, हम जो इतनी वीडियो बना पाए हैं आपके सपोर्ट की बदौलत ही बना पाए हैं। आगे भी अपना सपोर्ट और प्यार हमको भरपूर दीजिएगा, हमको इसकी बहुत आवश्यकता रहती है मोटिवेशन की। तो तुरंत आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और कम्युनिटी पोस्ट में हमारे पॉपुलर अपलोड चेक करिए। आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं जो आपके बहुत काम आने वाला है। मित्रों, आपने देखा होगा जब आप शॉप के किसी शॉपिंग के लिए जाते हैं, कोई भी चीज़ शॉपिंग का कोई भी मतलब हो सकता है, शॉपिंग के लिए आप जाते हैं तो दुकानदार अपना तराजू साफ़ करता है हर शॉपिंग के बाद, या जो महसूस करता है कि उसको नज़र लगा रहा है। आप भले ही ऐसे ही देखते होंगे, लेकिन वो ये समझता है कि आप उसकी बिज़नेस को नज़र लगा रहे हैं, उसके धंधे को चौपट करना चाहते हैं। भले ही आपके मन में ये विचार आए ही नहीं, लेकिन वो नेगेटिव विचार खुद ही अपने मन में सोचता है और तराजू को साफ़ करता है। कई बार झाड़ते हुए भी देखा है, कपड़े से झाड़ते हुए भी, डंडी से झाड़ते हुए भी देखा है। डंडी में कपड़ा बंधा हुआ होता है और झाड़ते हैं। ये एक टोटका होता है जो अपने बिजनेस को संभालने के लिए वो करते हैं। हालांकि अपनी जगह वो सही है, लेकिन आपको भी ये काम करना चाहिए जो हम आपको बताने जा रहे हैं आज के वीडियो में। वो काम करे बिना आपको चैन नहीं आएगा, तो इस ये काम आपको अवश्य ही करना है। आपने देखा होगा कि आप जैसे कोई भी शॉपिंग करते हैं तो शॉपकीपर कपड़े से झाड़ता है, नौकर नौकर ही झाड़े, मतलब झाड़ झाड़ने का मतलब समझते हैं ना, फटकना, कपड़े को फटकता है। फटकने से मतलब धूल मिट्टी उड़ा रहा है, वो गंदगी उड़ा रहा है। और अगर आपने उसकी दुकान से कुछ भी नहीं खरीदा है तो ये तो बहुत हंड्रेड परसेंट संभावना है कि वो ऐसा करेगा ही करेगा। ये शगुन होता है, क्योंकि उसके दुकान पे कोई ग्राहक बिना कुछ लिए चला गया, ये बदशकुनी का निशानी होती है। और दुकानदार ऐसा मानते हैं कि अगर कपड़ा फटक देंगे या मार देंगे तो फ़ौरन आप उनके दुकान में कोई और ग्राहक आएगा और उनकी बिक्री हो जाएगी। ये टोटका अपनी तरफ से सही करते हैं वो, लेकिन आपको क्या करना है, अगर आप दुकान पे चढ़े हैं, कुछ आपने लिया नहीं है, तो आपको पहला कदम ये वो, मतलब आपको उठाना है कि उससे क्षमा मांग लेनी है कि सॉरी, हम आपके दुकान पर आए लेकिन पसंद ना आने के अभाव में हम कुछ शॉपिंग नहीं कर पा रहे हैं, आपको बुरा तो नहीं लगाना। ये शब्द अवश्य ही बोलिए, इससे उसको राहत मिल जाएगी और वो मतलब फटकना तो नहीं छोड़ेगा, फट फटकेगा भी आ, या आपके सामने नहीं फटके कपड़े से, आपके जाने के बाद फटकेगा, लेकिन फटकेगा तो ज़रूर, क्योंकि अपना बिजनेस हर कोई ग्रो करना चाहता है और उस अपनी जगह वो गलत भी नहीं है, लेकिन आपको सांत्वना के शब्द उसको बोलने हैं कि उसको बुरा भी ना लगे। अगर आप किसी से कोई सब्जी वाले को रुकवाते हैं और सब्जी वाले से कुछ शॉपिंग आपने नहीं की, कोई सब्जी आपको पसंद नहीं आई, तो आपको कह लेना चाहिए, हाथ जोड़कर माफ़ी मांग लेनी चाहिए। सब्जी वाले को छोटा ना समझें, तो माफ़ी मांग लेनी चाहिए कि मैंने आपसे कुछ लिया नहीं, आपने बुरा तो नहीं माना ना। बस इतना सा वाक्य बोलेंगे, अपनी अपनी जिम्मेदारी को पूरा करिए। तो इसी तरह से आपको, आपने कुछ शॉपिंग कर खरीदी है लेकिन दुकानदार को लगता है कि आपने नज़र लगाई है उसके बिज़नेस को, इसी तरह वजह से वो तराजू साफ़ करता है, तराजू को कपड़े से पोंछता है और साफ़ करता है। उसकी नीयत में कोई खोट नहीं है, लेकिन वो अपने बिज़नेस को चौपट नहीं करना चाहता, इसीलिए उसको लगता है कि आपने नज़र लगाई है, लेकिन आप अपनी जगह से सही हैं। तो एक शब्द आपको बोलना है, दुआएं दीजिए उसको। दुआएं देने से हर काम आपका बनने लगता है, हर नेगेटिविटी आपके जीवन से दूर होती है। हमने एक वीडियो पहले भी बनाई है कि जो आपका कोई नहीं लगता है उसको भी दुआएं दीजिए, इससे आपको फ़ायदा रहेगा। क्योंकि आप नेगेटिव क्यों सोचे किसी का, क्यों बुरा क्यों सोचे किसी का, तो आपको अच्छा ही अच्छा सोचना है। सारे ब्रह्मांड का अच्छा जब आप सोचते हैं, आपकी नीयत शुद्ध होती है, तो आपको हर शक्तियाँ आपका साथ देती हैं और आपका बाल भी बांका नहीं होता है। हर बुराई से आप बचे रहते हैं, नेगेटिव अप्रोच से आप बचे रहते हैं। अगर तराजू उसने साफ़ किया है तो कोई दिक्कत नहीं है, उसका काम है, वो कर रहा है, लेकिन अपना काम आपको करना है। उसको दुआएं देके कि गॉड ब्लेस यू बोल के निकलिए, या आपकी बिक्री बहुत होती रहे निरंतर, ये आशीर्वाद उसको दीजिए। तो ये आपका पॉजिटिव ऑरा को बढ़ाता है और आपके जीवन में कभी भी नुकसान के अवसर नहीं आते हैं, फ़ायदा ही फ़ायदा होता है। तो आप ये काम करिए और अपने अनुभव हमारे साथ शेयर करिए। हम हैं एस्ट्रोलॉजर और वास्तु कंसल्टेंट dr uma Shree. हमारे से आप परामर्श भी ले सकते हैं। 25 साल का अच्छा खासा तजुर्बा है। ऑनलाइन परामर्श अवेलेबल है। ये सभी सर्विसेज चार्जेबल होती हैं। रेकी हीलिंग भी हमारा स्टाफ करता है। आप रेकी हीलिंग भी करवा सकते हैं, एंजल हीलिंग भी करवा सकते हैं। लामा फेरा एक स्ट्रॉन्ग हीलिंग है, हमारा स्टाफ ही करता है। लामा फेरा हीलिंग भी हमारे यहाँ उपलब्ध है। वास्तु पुरुष की लामा फेरा हीलिंग भी हमारे यहाँ उपलब्ध है। सभी तरह की हीलिंग हमारे यहाँ उपलब्ध है जो आपको फ़ायदा पहुँचा सकती हैं। हीलिंग एक प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा आप नेगेटिव एनर्जी को दूर कर सकते हैं, अपने स्वास्थ्य को उत्तम कर सकते हैं और हर तरह से आपको फ़ायदा मिल जाता है। रेकी के कुछ सिंबल होते हैं जो आपको बनाने आते हैं, तो ड्रॉ करके आप जीवन में सुरक्षा का भाव अपने जीवन में ला सकते हैं, अपना आत्मविश्वास बढ़ा सकते हैं। और जन्मपत्री संबंधी परामर्श मैं खुद ही देती हूँ, तो जन्मपत्री परामर्श मुझसे लेने के लिए डॉक्टर उमाश्री चैनल पर जाएं और विज़िट करें और कम जो कम डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी के ज़रिए संपर्क करिए। हमें 25 साल का तजुर्बा है जो आपके काम आ सकता है। तो आज का वीडियो हम समाप्त करते हैं, फिर हाजिर होंगे नई वीडियो के साथ में। नमस्कार।